हेलो एवरीवन, मैं ग्रीष्मा सिंह डिजिटल प्लेटफॉर्म 12th PLUS पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूं। तो हम डिस्कस कर रहे हैं B.Sc FIRST SEMESTER के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जिसमें कि हमने पार्ट ए के दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का जो दो लेक्चर्स है वो हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं। I hope आपने वो देख लिए होंगे और नहीं देखे हो तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। आज हम डिस्कस करने वाले हैं पार्ट बी के बारे में या फिर भाग बी के बारे में, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन जो रहता है write main characters of phylum Coelenterata and its classification with examples. यानी कि हमें इसमें सिलेंट्रेटा जो संघ है उसके कुछ लक्षण बताने हैं सामान्य, और उसके अलावा उसका क्लासिफिकेशन या वर्गीकरण के बारे में बताना है, और उसके साथ ही उसके कुछ उदाहरण के बारे में भी बताना है। तो सबसे पहले हम बात करें तो सब किंगडम जो है वो इसका क्या रहता है, मेटाजोआ। किंगडम कौन सा है, किंगडम एनिमेलिया। सब किंगडम रहेगा इसका मेटाजोआ। ब्रांच कौन सी है इसकी, एंटेरोजोआ, एंड फाइलम जो है वो रहता है सिलेंट्रेटा। तो सिलेंट्रेटा की बात करें तो सबसे पहले सिलेंट्रेटा टर्म जो है वो किसकी वजह से है, तो क्योंकि इनमें एक सेंट्रल कैविटी या जिसे गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी या सिलेंट्रोन कैविटी कहते हैं वो इनमें प्रेजेंट होती है, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, सिलेंट्रेटा कहा जाता है, क्योंकि इनमें सिलेंट्रोन प्रेजेंट है। Then next है, इनको निडेरियाज भी कहा जाता है। इन्हें निडेरियंस क्यों कहा जाता है, क्योंकि इनके पास क्या होती है, नीडोब्लास्ट सेल और नीडोसाइट सेल। इसकी हिंदी जो है पूरी तरह से मैंने नहीं लिखी है, मैं आपको हिंदी में बता रही हूँ, बाकी आपको हमारे 12th PLUS App पे इसे English और हिंदी दोनों ही मीडियम में PDF जो है वो मिल जाएगी। तो निडेरिया जो है उन्हें निडेरियंस क्यों कहा जाता है, क्योंकि इनके पास क्या रहती है, नीडोब्लास्ट सेल्स या फिर नीडोसाइट सेल्स जो है वो इनमें प्रेजेंट रहती है। Then हम बात करें यह नीडोब्लास्ट सेल्स या जो ये नीडोसाइट सेल्स है ये किसमें हेल्प करती है, तो यह स्टिंगिंग सेल्स होती है या फिर हम कहें ये दंशन कोशिका होती है। ये किसमें मदद करती है, तो यह अपने आप को, क्योंकि इनमें क्या रहता है, निमेटोसिस्ट या फिर एक विषैला पदार्थ जो है इनमें उपस्थित रहता है, तो वह इन्हें डिफेंस में मदद करता है, अपने आप के प्रोटेक्शन में हेल्प करता है, लोकोमोशन या फिर गति में भी मदद करेगा, और ये प्रे को कैप्चर करने में या फिर जो इनका भोजन रहता है उसे पकड़ने में भी मदद करता है नीडोब्लास्ट सेल्स। तो हमने कहा इन्हें सिलेंट्रेटा कहा जाता है क्योंकि इनके पास सिलेंट्रोन कैविटी होती है। निडेरियाज क्यों कहा जाता है, क्योंकि नीडोब्लास्ट सेल्स होती है जो कि स्टिंगिंग सेल्स है, या फिर यह इनमें क्या रहता है, निमेटोसिस्ट जो है वो प्रेजेंट रहता है। डिफेंस में मदद करता है, लोकोमोशन में और फूड को कैप्चर करने में मदद करेगा। Then हम बात करें कि फाइलम सिलेंट्रेटा जो है डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स होते हैं, इनके पास आउटर एक्टोडर्म और इनर एंडोडर्म जो है वो प्रेजेंट रहेगी। रेडियल सिमेट्री जो है वो इनमें पाई जाती है। अब रेडियल सिमेट्री क्या होता है, यानी कि इनमें अरीय सममिति पाई जाती है। अब रेडियल सिमेट्री या अरीय सममिति क्या होती है? तो नीडोब्लास्ट सेल्स की बात करें तो हम इनमें कहें अरीय सममिति क्या होती है, तो सममिति वो होती है जब किसी जीव को केंद्र बिंदु से या अक्ष से काटा जाए तो वो दो बराबर भागों में विभक्त हो जाता है, उसे ही हम अरीय सममिति कहते हैं। और ये नीडोब्लास्ट सेल ये जो है किसमें पाई जाएगी, निडेरियंस में या फिर सिलेंट्रेट्स में पाई जाती है। तो इनमें रेडियल सिमेट्री जो है वो देखी जाती है, या फिर हम कहें इनमें क्या रहेगी, अरीय सममिति पाई जाएगी, जो कि क्या है, यानी कि जीव को जब केंद्रीय बिंदु से या अक्ष से काटा जाएगा तो वो दो बराबर भागों में विभक्त हो जाएगा। मोस्टली एक ऐसे होते हैं मराइन एनिमल्स होते हैं, समुद्र में रहने वाले होंगे। केवल कुछ जो जंतु है वो किसमें देखे जाएंगे, फ्रेश वाटर में या फिर स्वच्छ जल में। सेडेंट्री है या फिर एक जगह पे चिपके हुए देखे जाएंगे। फ्री स्विमिंग फॉर्म्स भी इनमें पाई जाती है। सॉलिटरी और कॉलोनियल दोनों ही देखे जाएंगे, यानी कि एकांत में भी निवास कर सकते हैं और कॉलोनी बनाकर भी रहते हैं। इनमें टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पाया जाता है, यानी कि ऊतक स्तर का संगठन जो है वो इनमें देखा जाएगा। तो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो सिलेंट्रेटा में टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पाया जाता है या फिर ऊतक स्तर का संगठन होता है। इनमें माउथ जो है वो टेंटिकल से घिरा रहता है, यानी कि जो मुख है वो स्पर्शकों द्वारा घिरा रहेगा और इनमें एनस क्या रहेगा, एब्सेंट रहेगा। यूजुअली ये कार्निवोर्स है या फिर हम कहें मांसाहारी होते हैं और इनमें डाइजेशन इंट्रासेल्यूलर और एक्स्ट्रा सेल्यूलर दोनों ही प्रकार का पाया जाता है। स्केलेटन जो है इनमें प्रेजेंट भी हो सकता है और एब्सेंट भी देखा जाता है, या फिर हम कहें इनमें कंकाल क्या रहेगा, उपस्थित या फिर अनुपस्थित। और अगर कंकाल इनमें उपस्थित है तो किससे बना होगा, कैल्शियम कार्बोनेट से बना होगा, या फिर हम कहें इनमें कैलकेरियस स्केलेटन जो है वो प्रेजेंट रहता है, या फिर कैल्शियम कार्बोनेट से बना कंकाल देखा जाएगा, जो कि इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, कोरल्स हो जाएंगे। और अगर स्केलेटन इनमें एब्सेंट है, जो कि हो गई जेलीफिश, जिनमें कि स्केलेटन या कंकाल अनुपस्थित रहता है, तो हमने कहा इसमें स्केलेटन प्रेजेंट हो सकता है और या फिर एब्सेंट होगा। प्रेजेंट यानी कि किससे बना होगा, तो कैल्शियम कार्बोनेट से मिलकर बना होगा, एग्जाम्पल कोरल्स हो गया। और अगर स्केलेटन या कंकाल की अनुपस्थिति है तो वो किसमें रहेगी, जेलीफिश में। रेस्पिरेशन, सर्कुलेशन, एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है इनमें एब्सेंट रहेगा, यानी कि श्वसन, परिसंचरण और उत्सर्जन तंत्र जो है अनुपस्थित होता है। इनमें दो बॉडी फॉर्म्स जो है सिलेंट्रेट्स की देखी जाती है, पहली है पॉलिप और दूसरी रहती है मेड्यूसा। पॉलिप फॉर्म की बात करें तो इनकी बॉडी कैसी होती है, सिलेंड्रिकल शेप की बॉडी इनमें पाई जाती है, या फिर हम कहें इनका शरीर बेलनाकार आकार का होगा। ये मोस्टली सिसाइल होते हैं, एक ही जगह पे चिपके हुए पाए जाएंगे और इनमें कुछ जो स्पीशीज है वो मोटाइल भी पाई जा सकती है, यानी कि गति करने वाली भी हो सकती है।
मे बी सॉलिटरी और कॉलोनियल, यानी कि यह एकांत में भी रह सकते हैं और कॉलोनी में भी पाए जा सकते हैं। इनमें असेक्सुअल फेज जो है वो देखी जाती है या फिर अलैंगिक इनमें अवस्था होगी। एग्जाम्पल हो गया पॉलिप का हाइड्रा एंड एडम्सिया। सेकंड है मेड्यूसा। तो पॉलिप की बात की थी तो वो उसमें कैसी बॉडी थी, सिलेंड्रिकल बॉडी थी, बेलनाकार आकार के थे। मेड्यूसा जो है अम्ब्रेला लाइक होंगे या फिर छाताकार होंगे। फ्री स्विमिंग होगी, जबकि पॉलिप कैसे थे, एक जगह पे चिपके हुए, सीडेंट्री थे। ये फ्री स्विमिंग है और इनमें हाइड्रोप्रोपल्सन मूवमेंट जो है वो देखा जाता है, यानी कि ये कैसे होते हैं, अम्ब्रेला लाइक होते हैं, कुछ इस तरह से ये गति करते हैं। और ये ऑलवेज कैसे होंगे, सॉलिटरी, एकांत में रहेंगे, सेक्सुअल फेस पाई जाएगी। ऑरेलिया जेलीफिश जो है वो इनके उदाहरण है। फिर हम बात करें अगर इनमें बहुत फॉर्म्स प्रेजेंट है, यानी कि पॉलिप भी देखी जा रही है और मेडुसा भी देखी जा रही है इनकी लाइफ साइकिल में, तो उसे ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन कहा जाता है या फिर मेटाजेनेसिस कहा जाता है, यानी कि पीढ़ी एकांतरण कहा जाएगा। ये किसमें होता है, ओबेलिया जो रहते हैं उनमें पॉलिप और मेडुसा दोनों ही फॉर्म पाई जाती है। अगर पॉलिप प्रोड्यूस करता है मेडुसा को तो वो असेक्सुअली करेगा और मेडुसा अगर प्रोड्यूस करता है पॉलिप को तो वो सेक्सुअली प्रोड्यूस करेगा। तो ये हो गया पॉलिप, जिसमें कि हमने कहा इनकी बॉडी कैसी होगी, सिलेंड्रिकल या फिर बेलनाकार आकार की देखी जाएगी। और इनमें क्योंकि हमने कहा पॉलिप असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है तो बडिंग द्वारा इनमें नया जो इसमें है वो बन जाएगा, नया जीव बन जाएगा। और मेडुसा जो है अम्ब्रेला शेप्ड होते हैं, हाइड्रोप्रोपल्सन मूवमेंट द्वारा मूवमेंट करते हैं और इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सिनगैमी के द्वारा होगा और असेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके द्वारा होगा, बडिंग के द्वारा। फर्टिलाइजेशन इनमें एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों ही प्रकार का पाया जाता है, यानी कि इनमें बाह्य निषेचन और आंतरिक निषेचन दोनों ही देखे जाएंगे। बाह्य निषेचन यानी कि यह जीव के शरीर के बाहर अगर निषेचन हो रहा हो, और आंतरिक निषेचन यानी कि जीव के शरीर के अंदर निषेचन या फिर फर्टिलाइजेशन होता है। ये हुआ हमारा जो सिलेंट्रेटा है उसके जनरल कैरेक्टर्स के बारे में। देन हमें क्वेश्चन में पूछा है क्लासिफिकेशन इसका क्या है या फिर वर्गीकरण क्या रहेगा। तो हम बात करें सिलेंट्रेटा फाइलम की तो इसे तीन क्लासेस में डिवाइड किया जाता है, हाइड्रोजोआ, साइफोजोआ एंड एंथोजोआ। तो इसकी इंपॉर्टेंट क्लासेस जो है कौन सी है, हाइड्रोजोआ, साइफोजोआ एंड एंथोजोआ। हमें क्वेश्चन में केवल क्लासेस तक ही पूछा है। तो हाइड्रोजोआ जिसका example hydra and Obelia and Physalia हो जाएगा, साइफोजोआ जिसका ऑरेलिया है एंड एंथोजोआ जिसका एग्जाम्पल हो जाएगा गॉर्गेनिया एंड पेनेट्यूला। तो फर्स्ट क्लास हमारी रहती है हाइड्रोजोआ, यानी कि पहला वर्ग जो रहेगा वो कौन सा है, हाइड्रोजोआ। ये सॉलिटरी हो सकते हैं एंड फ्रेश वाटर और मोस्टली मराइन एंड कॉलोनियल होंगे, यानी कि ये एकांत में देखे जाएंगे, फ्रेश वाटर में होंगे और या फिर यह अधिकतर समुद्री और कैसे होंगे, कॉलोनी में रहने वाले। इनमें केवल पॉलिप फॉर्म और या फिर पॉलिप और मेडुसा दोनों ही फॉर्म जो है वो पाई जाएगी, जिसका एग्जाम्पल क्या था, ओबेलिया, यानी कि इसमें पॉलिप और मेडुसा दोनों देखे जाएंगे। गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी जो है स्टोमोडियम और सेप्टा के बिना होगी। Many hydrozoa exhibit alternation of generation. Hydrozoa जो है वो ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या फिर पीढ़ी एकांतरण को दर्शाते हैं, यानी कि उनमें पॉलिप और मेडुसा दोनों कंडीशन देखी जाती है।
सीलिएटेड प्लेनुलर लार्वा जो है वो इनमें पाया जाता है। स्केलेटन किससे बना होगा? कैल्शियम कार्बोनेट्स का बना होगा। और इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? हाइड्रा, ओबेलिया एंड फाइसीलिया। तो ये था क्लास हाइड्रोजोआ के बारे में। सेकंड क्लास हमारी है क्लास साइफोजोआ या फिर वर्ग साइफोजोआ। तो ये एक्सक्लूसिवली मराइन होते हैं, अधिकतर समुद्री होंगे और इनकी सॉलिटरी फॉर्म्स होंगी, एकांत में रहने वाले होंगे। साइफोजोआ की बात करें तो इनमें मेडुसा स्टेज जो है वो डोमिनेंट रहती है या फिर मेडुसा अवस्था जो है वो इनमें प्रभावी होती है, वो अधिकतर देखी जाती है। पॉलिप स्टेज रिड्यूस रहेगी या फिर कम या फिर अनुपस्थित रहेगी। अम्ब्रेला मेडुसा जो है हमने बात की, मेडुसा कैसे होते हैं? अम्ब्रेला शेप्ड होते हैं। तो इनकी कैसे होगी, इनका बॉडी का आकार या फिर इनके शरीर का आकार होगा छाताकार, और इनमें गैस्ट्रिक टेंटिकल्स एंडोडर्मल होंगे ओरिजिन में, स्टोमोडियम एब्सेंट रहेगा। सेंस ऑर्गन जो है वो क्या है? टेंटेक्यूलोसिस्ट या फिर स्पर्शक पुटी जो है इनमें संवेदी अंग है। गोनाड्स एंडोडर्मल होंगे और ये सभी ब्यूटीफुली कलर्ड होंगे, काफी सुंदर दिखे जाएंगे। इसका एग्जाम्पल है Aurelia, Rhizostoma and Pylema. Third class हमारी है एंथोजोआ। पहली क्लास हमने डिस्कस की हाइड्रोजोआ, सेकंड क्लास थी साइफोजोआ, थर्ड जो क्लास रहती है इसकी एंथोजोआ है। ये एक्सक्लूसिवली ये भी मराइन होते हैं। इनमें पॉलिप स्टेज जो है वो डोमिनेंट होती है। हाइड्रोजोआ में हमने कहा इनमें पॉलिप और मेडुसा दोनों देखे जाएंगे। साइफोजोआ जिसमें कि मेडुसा स्टेज डोमिनेंट है और जो एंथोजोआ है उसमें पॉलिप स्टेज जो है या पॉलिप फॉर्म जो है वो डोमिनेंट रहती है। मेडुसा स्टेज इनमें एब्सेंट देखी जाती है। ये कैसे होंगे तो फिर क्योंकि पॉलिप फॉर्म है तो इनकी बॉडी कैसी होगी? सिलेंड्रिकल देखी जाएगी। Mouth leads to a tubular stomodeum, इसमें स्टोमोडियम देखा जाएगा। Oral discs bear tentacles around mouth in the centre, तो इनमें टेंटिकल्स भी देखे जाएंगे। फर्टिलाइजेशन कैसा होगा? एक्सटर्नल, यानी कि बाह्य प्रकार का निषेचन जो है वो इनमें पाया जाएगा। सॉलिटरी और कॉलोनियल हो सकते हैं, यानी कि एकांत में भी रह सकते हैं और कॉलोनी में भी। गोनाड्स एंडोडर्मल होंगे और मिजेंट्रीज। एडमशिया, पेनेट्यूला और कॉरेलियम जो है वो इसके उदाहरण हो जाएंगे। तो ये पूरा था हमारा सिलेंट्रेटा के बारे में, उसके जनरल कैरेक्टर्स, क्लासिफिकेशन और एग्जाम्पल्स के बारे में, जिसमें कि हमें क्लास तक ही पूछा गया था, इसीलिए हमने तीनों क्लासेस और उसके साथ में कुछ उनके इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स और उदाहरण के बारे में बताया। देन सेकंड क्वेश्चन है हमारा व्हाट इज नेचुरल सिलेक्शन, यानी कि प्राकृतिक चयन क्या होता है उसके बारे में हमने बताना है। वो सिद्धांत क्या है, किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था, इसके प्रकार कौन-कौन से हैं, हम वो बताएंगे। तो प्राकृतिक चयन क्या है, सबसे फर्स्ट जो हम लिखेंगे वो है natural selection described by Charles Darwin, यानी कि प्राकृतिक चयन का सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था, चार्ल्स डार्विन के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। Basic and fundamental mechanism of the theory of evolution, यानी कि विकासवाद के सिद्धांत का ये बुनियादी सिद्धांत है और मौलिक तंत्र है।
The natural selection is a process of which organisms are better adapted to their environment, tend to survive and produce more offspring. यानी कि प्राकृतिक चयन जो है वो एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा जीव अपने पर्यावरण के लिए बेहतर रूप से अनुकूलित होते हैं और जीवित रहते हैं तथा अधिक से अधिक संतानों को उत्पन्न करते हैं। तो प्राकृतिक चयन क्या है, यानी कि पर्यावरण में परिवर्तन आने के साथ ही जीव क्या कर रहे हैं, अपने आप को अच्छे से अनुकूलित कर रहे हैं पर्यावरणीय परिस्थितियों के अनुसार, और उसके बाद में ये क्या करेंगे, जीवित रहेंगे, सर्वाइव कर पाएंगे और अधिक से अधिक संतानों को उत्पन्न करेंगे या फिर मोर ऑफस्प्रिंग जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। तो ये होता है नेचुरल सिलेक्शन या फिर प्राकृतिक चयन। तो प्राकृतिक चयन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके परिणाम स्वरूप व्यक्तियों के या समूहों को उनके पर्यावरण के साथ सर्वोत्तम रूप से क्या किया जाता है, समायोजित किया जाता है और जीवित रहने और प्रजनन करने में सफलता मिलती है। एग्जाम्पल्स की बात करें तो हमने बात की है गैलापागोस आइलैंड जो है उस पे जो डार्विन फिंचेस है वो इसका एग्जाम्पल देखा जाता है। तो ये एग्जाम्पल है नेचुरल सिलेक्शन का। तो हमने बात की थी कि डार्विन जब गए थे गैलापागोस आइलैंड पे तो उन्होंने देखा था कि पहले क्या थी, पहले फिंचेस जो है वो सेम उनकी चोंच जो है उसके ऊपर इन्होंने अध्ययन किया था। तो उन्होंने देखा कि इनमें जो गैलापागोस आइलैंड पे जब गए तो उन्होंने देखा कि अलग-अलग आकार की चोंच जो है इन फिंचेस की देखी जा रही थी और इसी वजह से इन्होंने बताया कि नेचर ने जो है किसे सेलेक्ट किया है, तो इनकी जो फीडिंग हैबिट्स थी या फिर इनके भोजन करने की जो आदतें थी उसी के अनुसार इनकी चोंच जो है वो क्या हो गई, अलग-अलग देखी गई थी। यानी कि जो सीड पे ईट कर रही थी उनकी थोड़ी मोटी थी, जो है ना इंसेक्ट्स पे ईट कर रही थी उनकी थोड़ी पतली और लंबी चोंच थी, तो उस हिसाब से इनकी जो चोंच है उनका आकार में परिवर्तन देखा गया। तो नेक्स्ट है हमारा कि टाइप्स क्या रहते हैं नेचुरल सिलेक्शन के या प्राकृतिक चयन के प्रकार कौन-कौन से हैं। So based upon different organisms environment relationship following the different kinds of natural selection have been recognized. विभिन्न जीवों पर्यावरण संबंधों के आधार पर निम्नलिखित विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक चयन के सिद्धांत को मान्यता दी गई। तो हम बात करेंगे कि एक ही एग्जाम्पल के रूप में अगर हम देखें तो सबसे पहले कि यह क्या है, एक ओरिजिनल पॉपुलेशन का ग्राफ है जिसमें कि हमने कहा ये क्या है इनके, तो ये है लाइट कलर के चूहे और ये हो गए डार्क कलर के। ये है एवरेज, यानी कि ना ही लाइट है ना ही ज़्यादा डार्क है। तो जब उन्होंने इस ओरिजिनल पॉपुलेशन पे जब इन्होंने स्टडी की तो उन्होंने देखा कि कुछ एनवायरमेंटल चेंजेस के कारण क्या हो रहा है, तो इनमें नेचर ने जो है सेलेक्ट किया, तो इनमें तीन प्रकार का हमने नेचुरल सिलेक्शन देखा। पहला है डायरेक्शनल, दूसरा है डाइवर्सिफाइंग एंड तीसरा है स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन। अब यह क्या होता है, तो पहला हम देखेंगे डायरेक्शनल सिलेक्शन, यानी कि नेचर ने केवल लाइट कलर के चूहों को सेलेक्ट किया है या फिर केवल डार्क कलर के चूहों को सेलेक्ट किया है। तो ये जो ग्राफ है ये या तो लेफ्ट साइड में हो जाएगा शिफ्ट या फिर राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा।
तो डायरेक्शनल सिलेक्शन क्या है, यानी कि नेचर ने केवल लाइट कलर के चूहों को फेवर किया है या फिर केवल डार्क को किया है। तो हम अगर एग्जांपल में हमने जो लिया है तो ये डार्क कलर के चूहे जो हैं वो केवल जीवित बचे हैं और बाकी सभी क्या हो गए, नष्ट हो गए। तो इनमें जो ग्राफ है ये राइट और शिफ्ट हो जाएगा। सेकेंड है डाइवर्सिफाइंग सिलेक्शन, यानी कि इसमें नेचर ने लाइट कलर के चूहे और जो डार्क कलर के चूहे हैं उन दोनों को ही सेलेक्ट किया है और इसीलिए ये क्या हो गया, डाइवर्सिफाइंग सिलेक्शन हो गया। और जो बीच के जो औसत एवरेज वाले जो चूहे हैं उनको क्या कर दिया है, रिजेक्ट कर दिया है। स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन वो होता है जिसमें कि जो एवरेज कलर के जो चूहे हैं केवल उन्हीं को सेलेक्ट किया जाएगा। तो ये पूरा होगा स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन के बारे में। तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, जिसे कि नॉर्मलाइजिंग सिलेक्शन भी कहा जाता है, यानी कि स्थिरीकरण चरण, जिसे कि सामान्यीकरण चरण भी कहा जाएगा। सो स्थिरीकरण चयन, जिसे कि सामान्य चयन या फिर उसे ही केंद्र को भी मुख चयन भी कहा जाता है, या फिर उसे क्या कहा जाता है, सेंट्रीपिटल सिलेक्शन भी कहा जाएगा, केंद्राभिमुख चयन। यह बड़े पैमाने पर पर्यावरणीय परिवर्तनों या लंबी अवधि के लिए दिशात्मक परिवर्तनों के अभाव में कार्य करता है, क्योंकि इसमें किसको सेलेक्ट किया जाता है, केवल जो एवरेज होते हैं या औसत होते हैं उन्हें ही चुना जाता है। स्थिर या सामान्य वातावरण में होने वाले उत्परिवर्तन इसमें क्या हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। इन्हें समाप्त कर दिया गया क्योंकि जीव पहले से ही दिए गए वातावरण के लिए अनुकूलित हो गए। इसी प्रकार चयन को स्थिर करने में जनसंख्या आनुवांशिक रूप से स्थिर रहती है और प्राकृतिक आबादी में अनुकूलनशीलता जो है वो भी बनी रहती है। इसमें किसे फेवर किया जाता है, जो एवरेज और नॉर्मल फिनोटाइप है उन्हें ही सेलेक्ट किया जाता है और जो एक्सट्रीम वेरिएंट्स होते हैं उन्हें एलिमिनेट कर दिया जाता है। यानी कि यह औसत या सामान्य लक्षण प्रारूप का तो समर्थन करता है और जो फिनोटिपिक लक्षण है उनके माप के वितरण के लिए परिवर्तनशीलता के घंटी के आकार के वक्र दोनों सिरों की ओर आने वाले चरम फिनोटिपिक लक्षणों के माप के वितरण के लिए या आकार के वक्र जो है दोनों सिरों की ओर आने वाले चरम प्रकार को क्या कर देता है, समाप्त कर देता है। तो जैसा कि हमने कहा ये क्या करेगा, तो इसमें जो नेचर है वो किसे फेवर करता है, एवरेज और नॉर्मल फिनोटाइप होती है उसे फेवर करता है, और जो एक्सट्रीम वेरिएंट्स होते हैं यानी कि जो लाइट और डार्क है उन्हें क्या कर देगा, एलिमिनेट कर देगा। इसके एग्जाम्पल की बात करें तो स्पैरोज जो है वो इसका एग्जाम्पल है जिसके बारे में किसने बताया था, तो इसके बारे में बताया एच सी बुम्पस ने। तो गोरिया स्थिर चयन का प्रसिद्ध उदाहरण है जिसे कि एच सी बुम्पस द्वारा बताया गया। तो उन्होंने एक रॉड द्वीप है उसमें भीषण ओलावृष्टि के कारण होने वाले तूफान में लगभग 136 गोरैयों का या फिर स्पैरोज का अध्ययन किया। तो उन्होंने देखा कि घायल या मरते हुए उन्होंने 136 स्पैरोज को देखा। उन्होंने यह पाया कि तूफान से मारे गए पक्षियों के पंख आबादी के औसत की तुलना में क्या थे, असामान्य रूप से छोटे या फिर लंबे थे। जीवित बचे 72 पक्षियों में से अधिकांश के पास क्या थे, औसत के करीब की विशेषताएं थी, जिनके पंख सामान्य रूप से और शरीर का अनुपात भी क्या था, सामान्य था। तो यह उन्होंने स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन का एग्जाम्पल दिया स्पैरोज के रूप में।
तो इससे यह पता चलता है कि विनाशकारी घटनाओं के दौरान औसत से भिन्न जीवों को खत्म कर दिया जाता है। ये है एवरेज जो हमने बात की है, तो इसमें क्या होगा, एवरेज पॉपुलेशन जो है उसे सेलेक्ट किया जाएगा, बाकी को एलिमिनेट कर दिया गया है। तो जो इनका ग्राफ होगा कैसा होगा, बेल शेप्ड या फिर घंटी के आकार का होगा। तो ये पूरा हुआ स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन के बारे में। देन सेकंड सिलेक्शन हमारा है डायरेक्शनल सिलेक्शन, जिसमें कि नेचर जो है वो केवल एक को सेलेक्ट करता है और बाकी को एलिमिनेट करता है, जिसे कि प्रोग्रेसिव सिलेक्शन भी कहते हैं। तो दिशात्मक चयन या फिर प्रगतिशील चयन क्या होता है? So directional selection produce a regular change within a population in one direction in respect to certain characteristics. यानी कि दिशात्मक चयन जो है वो कुछ विशेषताओं के संबंध में जनसंख्या के भीतर एक दिशा में नियमित परिवर्तन को उत्पन्न करता है। ऐसा पर्यावरण में एक विशेष दिशा में परिवर्तन के कारण ही होता है और यह ऐसे व्यक्तियों का समर्थन करता है जो कि पर्यावरणीय परिवर्तन की प्रतिक्रिया में क्या करते हैं, परिवर्तन करते हैं और नई पर्यावरणीय या पारिस्थितिक स्थितियों के लिए सर्वोत्तम रूप से अनुकूलित हो जाते हैं। इन परिस्थितियों को संचालित करने के लिए ही इसे क्या कहा जाता है, तो इसी चयन को दिशात्मक चयन कहा जाता है। तो इसके एग्जाम्पल की बात करें तो डायरेक्शनल सिलेक्शन का एग्जाम्पल क्या है, हम पढ़ेंगे इंडस्ट्रियल मेलानिज्म के बारे में, यानी कि बिस्टन बैटुलेरिया के बारे में। तो सबसे पहले बात करें तो पहले क्या था, अगर हम सबसे पहले प्रिमिटिव अर्थ की बात करें या फिर हम जो पहले की प्राचीन वातावरण की बात करें, प्रिमिटिव अर्थ नहीं सॉरी प्राचीन वातावरण की बात करें तो उन्हें बेहतर ढंग से अगर देखा जाए तो उनमें पेड़ों का रंग कैसा था, क्योंकि उस टाइम पे प्रदूषण नहीं था तो पेड़ों का रंग काफ़ी हल्का देखा गया था। तो पेड़ों का रंग हल्का था और जो बिस्टन बैटुलेरिया है वो भी दो कलर के देखी जा रही थी, एक थी लाइट कलर की और एक थी डार्क कलर की। तो इनमें पेड़ों का रंग जो है, पेड़ों का रंग कैसा है, हल्का है प्राचीन वातावरण में। यह है पहली बिस्टन बैटुलेरिया लाइट कलर की और यह है डार्क कलर की। तो लाइट कलर की जो बिस्टन बैटुलेरिया थी या फिर हम कहें ये जो मॉथ थे ये कैसे थे, क्योंकि हल्के रंग के थे, इसी वजह से ये प्रीडेटर द्वारा या शिकारियों द्वारा पहचानी नहीं जा रही थी। और जो डार्क कलर की मौत थी वही पहचानी जा रही थी, तो इसी वजह से इनकी संख्या में लगातार क्या हुई, कमी आती गई प्राचीन वातावरण में, क्योंकि यह काफी आसानी से पहचानी जा रही है और यह नहीं देखी जा रही थी। बाद में क्या हुआ, जैसे जैसे औद्योगिकरण बढ़ता गया, प्रदूषण बढ़ता गया, प्रदूषण बढ़ता गया, तो यह जो पेड़ों का रंग है कैसा हो गया, गहरा होता गया। तो उसके बाद में यह जो मौत है ये काफी इजीली देखा जा रहा था और इसकी संख्या में लगातार फिर कमी आने लगी। और जो डार्क कलर का मौत था अब ये पहचाना नहीं जा रहा था, तो इसकी संख्या लगातार क्या होने लगी, बढ़ने लगी, क्योंकि ये प्रीडेटर द्वारा आसानी से नहीं पहचाना जा रहा था और ये आसानी से पहचाना जा रहा था। तो इसी वजह से नेचर ने जो है किसे सेलेक्ट किया, तो प्राचीन वातावरण में डार्क कलर के मौत को सेलेक्ट किया, इसको क्या कर दिया, लगातार इसकी कमी आई और जो व्हाइट कलर का मौत था उसे लगातार सेलेक्ट किया, तो इसकी संख्या में लगातार वृद्धि हुई प्राचीन वातावरण में। और औद्योगिकीकरण के बाद जो है नेचर ने किसे सेलेक्ट किया, डार्क कलर के मौत को, तो इसकी संख्या में लगातार वृद्धि हुई। तो इसे ही हम क्या कह रहे हैं, डायरेक्शनल सिलेक्शन।
देन सेकंड है इसका एग्जाम्पल जो resistance of insect to DDT, यानी कि डीडीटी के प्रति कीटों का प्रतिरोध जो है वो भी इसी का उदाहरण है। देन थर्ड है डिस्ट्रप्टिव सिलेक्शन और डाइवर्सिफाइंग सिलेक्शन, यानी कि विघटनकारी चयन या फिर विविधीकरण चयन क्या है, यानी कि नेचर जो है लाइट और डार्क दोनों को ही सेलेक्ट करेगा और जो एवरेज है उसे एलिमिनेट कर देगा। तो इस प्राकृतिक चयन में दोनों चरण के सदस्यों का चयन किया जाता है और औसत को क्या कर दिया जाता है, खारिज कर दिया जाता है। In this natural selection members of both extreme are selected and average value get rejected. After this natural selection two peaks are formed. इसके बाद में क्या होती है, दो पीक बनती है, या फिर हम कहें इस प्राकृतिक चयन के बाद में दो शिखर बनते हैं ग्राफ में। एक प्रकार का प्राकृतिक चयन जो व्यक्तियों को लक्षण प्रारूपिक वितरण के केंद्र से हटा देता है और वितरण को द्विमेडल बना देता है। दो चरम भिन्नताएं जो है इसमें अधिक सामान्य होती है। ये पूरा हुआ डाइवर्सिफाइंग सिलेक्शन का, जिसके बारे में एग्जाम्पल जो है सनफ्लावर पॉपुलेशन है। तो जैसा कि हमने कहा, हमने नेचुरल सिलेक्शन के तीन प्रकार देखे। पहला हमने देखा स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, जो कि क्या था, यानी कि नेचर जो है केवल एवरेज को सेलेक्ट कर रहा है, बाकी दोनों को एलिमिनेट कर रहा है। तो इसमें ग्राफ जो है वो कैसा होगा, बेल शेप्ड का प्राप्त होगा। तो इसमें बेल शेप्ड का ग्राफ बना और किसे सेलेक्ट किया गया, एवरेज को लगातार सेलेक्ट किया गया। देन सेकंड हम डिस्कस किया हमने डायरेक्शनल सिलेक्शन के बारे में या फिर दिशात्मक चयन के बारे में। तो इसमें नेचर ने किसे सेलेक्ट किया था, या तो लाइट को या फिर केवल डार्क को। इसी वजह से ग्राफ जो है या तो लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा या फिर राइट साइड में शिफ्ट हो जाएगा, इसीलिए इसे डायरेक्शनल सिलेक्शन या फिर दिशात्मक चयन कहा जा रहा है। थर्ड है डिसरप्टिव सिलेक्शन या फिर हम कहें विघटनकारी चयन। तो डिसरप्टिव सिलेक्शन क्या है, यानी कि नेचर जो है वो दोनों एक्सट्रीम को सेलेक्ट कर रहा है और जो एवरेज है उसे क्या कर देता है, एलिमिनेट कर देता है। डिसरप्टिव सिलेक्शन के एग्जांपल की बात करें तो सनफ्लावर पॉपुलेशन जो है स्टेबिन्स और उसके कोवर्कर्स के द्वारा स्टडी की गई थी। तो स्टेबिन्स और उनके सहकर्मियों ने 12 वर्षों की अवधि में कैलिफोर्निया के सैक्रामेंटो घाटी में सूरजमुखी की आबादी में विघटनकारी चयन का अध्ययन किया था। शुरुआत में इन सूरजमुखी की आनुवंशिक रूप से परिवर्तनशील आबादी में प्र-, दो प्रजातियों के बीच में एक संकर थी। 5 वर्षों के बाद यह आबादी जो है घास वाले क्षेत्र से अलग होकर उप आबादी में विभाजित होने लगी। इनमें से एक उप आबादी ने अपेक्षाकृत शुष्क स्थल पर कब्जा कर लिया और दूसरी ने तुलनात्मक रूप से गीले स्तर पर कब्जा कर लिया। तो ये क्या हो गई, डिस्ट्रप्टिव सिलेक्शन का एग्जाम्पल हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक्सप्लेन मिलर एक्सपेरिमेंट, यानी कि मिलर के प्रयोग को हमें समझाना है इसमें, जिसमें कि सबसे पहले बात करें कि मिलर्स एक्सपेरिमेंट जो है वो किसके द्वारा दिया गया, तो ये स्टैनले एल मिलर द्वारा 1952 में सबसे पहले दिया गया था। यानी कि उन्नीस सौ बावन में सबसे पहले स्टैनले एल मिलर ने यह प्रयोग जो है वो प्रस्तावित किया। In this experiment Miller created exactly the same condition at the laboratory level as predicted on proto earth या प्रिमिटिव अर्थ।
यानी कि इस प्रयोग में मिलर ने क्या किया, अपनी प्रयोगशाला स्तर पर बिल्कुल वैसी ही स्थितियां बनाई जैसी कि पूर्व पृथ्वी पर भविष्यवाणी की गई थी। तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले जो है इन्होंने क्या किया, एक लेबोरेटरी में एक एक्सपेरिमेंट किया या फिर एक प्रयोग किया अपनी प्रयोगशाला में। उन्होंने किया कि सबसे पहले वाटर को बॉईल किया, उसमें से ऑक्सीजन को रिलीज करने के लिए एक वैक्यूम पंप को लगाया। देन उसके बाद में उन्होंने क्या किया, इस सबसे पहले जो ये सारे इन्होंने जो ग्लासवेयर लिए हैं उनको क्या किया, स्टेरिलाइज किया, उसे रोगाणु मुक्त किया और उसके बाद में इसमें क्या किया गया, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज किया गया और मैथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन जो है वो दो, दो और एक के अनुपात में मिलाई, ये तीनों गैसेस मिलाई और वाटर वेपर भी साथ में थी। उसके बाद में उन्होंने कंडेंसर लगाया, वाटर ड्रॉपलेट्स जो है वो आई और उसके बाद में उन्हें क्या मिला, तो यहाँ पे उन्होंने देखी कि ग्लाइसिन, एलेनिन और एस्पार्टिक एसिड तीनों अमीनो अम्लों का मिश्रण जो है वो उसे मिला। तो इस प्रयोग में मिलर ने प्रयोगशाला स्तर पर बिल्कुल वैसी ही स्थितियां बनाई जैसी कि प्रिमिटिव अर्थ पर मौजूद थी। उन्होंने जीवन की उत्पत्ति को समझने के लिए एक प्रयोग किया तथा मिलर ने ऐसे अणु लिए जो प्रारंभिक पृथ्वी पर प्रमुख घटक के रूप में मौजूद थे। उन्होंने उन अणुओं को रोगाणुमुक्त ग्लास ट्यूबों में और फ्लास्क में डाल दिया और फ्लास्क को कीटाणु रहित करने के बाद में क्या कर दिया, बंद कर दिया। मैथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन ली जो कि दो, दो और एक के अनुपात में थी और क्या किया, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज या फिर विद्युत प्रवाह जो है उसे पारित किया जो बिजली के तूफान के समान था जो प्रारंभिक पृथ्वी पर भी मौजूद था। एक सप्ताह के बाद उन्होंने देखा कि ग्लाइसिन, एलेनिन और एस्पार्टिक अमीनो अम्ल जो है इन तीनों का मिश्रण उसमें प्राप्त हुआ, यानी कि प्रतिक्रिया के मध्यवर्ती उत्पाद एल्डिहाइड और हाइड्रोजन साइनाइड जो है वो भी थे। इसीलिए यह प्रयोग ये सिद्ध करता है कि कार्बनिक यौगिक व कोशिकीय जीवन के लिए आवश्यक है कि प्रारंभिक पृथ्वी पर मौजूद परिस्थितियों के तहत उन गैसों में स्वचालित रूप से बनाए गए थे। तो ये पूरा था मिलर्स का एक्सपेरिमेंट। प्रिमिटिव अर्थ पे अगर हम बात करें तो कैसा एनवायरनमेंट था, रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट था, यानी कि ऑक्सीजन वहां पे नहीं थी, इसीलिए ऑक्सीजन को निकाल दिया सबसे पहले। और टेम्परेचर वहां का कैसा था, हाई टेम्परेचर था। फिर हमने कहा उन्होंने क्या लिया, एक एक्सपेरिमेंट किया अपने लेबोरेटरी में, जिसमें कि उन्होंने जो सबसे पहले जो ग्लास वगैरह काम में लिए, फ्लास्क काम में लिए, उसे स्टेरिलाइज किया, उसे रोगाणु मुक्त किया। उसके बाद में उन्होंने वाटर को बॉयल किया, ऑक्सीजन को वहां से रिमूव कर दिया, देन इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज किया, अमो-, मैथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन दो, दो और एक के अनुपात में ली। और उसके बाद में उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने टेम्परेचर को क्या किया, कम किया। और उसके बाद में उन्हें क्या मिला, तो एलेनिन, एस्पार्टिक एसिड और ग्लाइसिन जो है उन तीनों का मिश्रण प्राप्त हुआ। ये था पूरा मिलर्स का एक्सपेरिमेंट। देन फोर्थ क्वेश्चन हमारा रहता है write a note on connecting link. ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है कि संयोजक कड़ी क्या होती है उसे समझाना है।
तो while classifying animals, one come across certain animals or small animal group which exhibit characteristics of more than one group। यानी कि जंतुओं को वर्गीकृत करते समय कुछ ऐसे जंतु सामने आते हैं जो कि छोटे समूह हो सकते हैं या फिर बड़े हो सकते हैं, जो कि एक से अधिक समूहों की विशेषताओं को प्रदर्शित करते हैं। यानी कि एक से अधिक जंतुओं की विशेषताओं को जो प्रदर्शित करेंगे उन्हें हम क्या कहेंगे, संयोजक कड़ी। तो ऐसे जंतु या जंतुओं के समूह उन दो समूहों के बीच की कनेक्टिंग लिंक या संयोजक कड़ी के रूप में जाने जाते हैं, जो कि एक से अधिक जंतुओं के लक्षणों को प्रदर्शित करते हैं। फर्स्ट हम इसमें लेंगे वायरस के बारे में या फिर विषाणुओं के बारे में। So these are described as connecting link. ये किसके बीच की कनेक्टिंग लिंक है? नॉन लिविंग और लिविंग के बीच की, यानी कि इसमें निर्जीव और जीव, जीवित जीवों के बीच की संयोजक कड़ी के रूप में इसे जाना जाता है। नॉन लिविंग कैरेक्टर्स कौन-कौन से रहेंगे? तो निर्जीव लक्षण इसके रहते हैं। विषाणु को अकार्बनिक और कार्बनिक यौगिकों की तरह ही क्रिस्टलीकृत किया गया है। ये एंजाइम प्रणाली रहित होते हैं, एंजाइम इनमें नहीं होते हैं और इसी वजह से ये मेटाबॉलिक एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। यानी कि ये एंजाइम प्रणाली रहित है, इसीलिए किसी भी चयापचयी गतिविधि में ये भाग नहीं लेंगे। These are unable to respond to external stimuli. ये जो बाहरी उद्दीपन होते हैं उसके प्रति प्रतिक्रिया नहीं करते हैं निर्जीवों की भांति, और आकार में वृद्धि नहीं करेंगे, इनकी साइज जो है वो ग्रो नहीं करेगी। लिविंग कैरेक्टर्स की बात करें तो जीवित लक्षण कौन-कौन से हैं? तो ये मल्टीप्लिकेशन करते हैं या फिर रिप्रोडक्शन जो है इनमें मल्टीप्लिकेशन के द्वारा होगा और इनमें म्यूटेशन देखा जाएगा, यानी कि विषाणु जीवित प्रणाली के अंदर ही गुणन या प्रजनन करते हैं, इनमें उस उत्परिवर्तन से भी ये गुजरते हैं। Virus possesses property of recombination and heritability, यानी विषाणु में पुनर्संयोजन और आनुवांशिकता का गुण भी पाया जाता है। युगलिना की बात करें तो युगलिना जो है ये भी कनेक्टिंग लिंक माना जाता है, किसके बीच में? प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में। युगलिना जो है एक प्रकार का प्रोटोजोअन्स है। युगलिना में प्लांट्स की तरह ही क्लोरोप्लास्ट और क्लोरोफिल पाए जाते हैं, यानी कि ऑटोट्रॉपिक होते हैं, अपना न्यूट्रिशन या फिर अपना भोजन जो है वो स्वयं संश्लेषित करते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा। ऑटोट्रॉपिक यानी हिंदी में क्या हो जाएगा? स्वपोषी होते हैं। तो ये स्वपोषी होते हैं और पादपों की तरह ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा क्या करते हैं? भोजन को बनाते हैं। और एनिमल्स का कौन सा कैरेक्टर देखा जाएगा? तो युगलिना की बॉडी भी पेलिकल के द्वारा कवर्ड रहती है और ये रिप्रोडक्शन करती है बिल्कुल एनिमल्स की तरह। तो जंतुओं की तरह ही युगलिना का शरीर पेलिकल से ढका होता है और ये जंतुओं की तरह ही प्रजनन करता है। तो इसी वजह से युगलिना को कनेक्टिंग लिंक माना जाता है प्लांट्स और एनिमल्स के बीच का, या फिर हम कहें पादपों और जंतुओं के बीच की संयोजक कड़ी से माना जाएगा। देन थर्ड एग्जाम्पल हमारा है प्रोटेरोस्पॉन्जिया, या फिर जिसे हम क्या कहेंगे, तो यह किसके बीच की कनेक्टिंग लिंक रहेगी? तो यह कनेक्टिंग लिंक है यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर एनिमल्स के बीच की। यह एक कॉलोनियल प्रोटोजोअन्स है और इसकी कोशिकाएं कोइनोसाइट्स या संघ पॉरीफेरा की कॉलर कोशिकाओं के समान होती है। यह एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जंतुओं के बीच की संयोजक कड़ी के रूप में जानी जाती है।
पेरीपेटस की बात करें तो ये कनेक्टिंग लिंक होती है एनिलिड्स और आर्थ्रोपॉड्स के बीच की। ये क्वेश्चन जो है कभी-कभी एक नंबर में भी पूछा जाता है कि पेरीपेटस क्या है, तो ये कनेक्टिंग लिंक है एनिलिड्स और आर्थ्रोपॉड्स के बीच की। तो पेरीपेटस एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा के बीच की संयोजक कड़ी है। एनिलिडन कैरेक्टर कौन-कौन से होंगे, तो इनमें नेफ्रिडिया होते हैं, एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स की तरह वर्क करते हैं, यानी कि उत्सर्जन अंगों के रूप में इनमें नेफ्रिडिया की उपस्थिति देखी जाती है, बिल्कुल एनिलिड्स की तरह। बॉडी स्यूडो सेगमेंटेड होती है और वॉर्म लाइक होती है, इनमें सिंपल आइज की प्रेजेंस होती है और थिक क्यूटिकल भी देखी जाती है या मोटी क्यूटिकल भी पाई जाएगी। आर्थ्रोपॉड्स के कैरेक्टर्स कौन-कौन से हैं, क्लॉड और स्यूडो सेगमेंटेड वॉकिंग लेग्स जो है वो इनमें पाए जाएंगे, यानी कि पंजेदार और छद्म खंडों वाले चलने वाले पैर होते हैं। Presence of trachea as respiratory organs, यानी कि श्वसन अंगों की तरह रूप में श्वास नली की उपस्थिति इनमें पाई जाएगी और एंटीना भी इनमें प्रेजेंट रहता है। देन नेक्स्ट है हमारा नियोपिलिना। नियोपिलिना जो है एनालिड्स और मॉलस्क के बीच की कनेक्टिंग लिंक है। अब इनमें एनालिडन कैरेक्टर्स कौन-कौन से हैं, तो इनमें मेटामेरिक स्ट्रक्चरल प्लान होगा, इनमें फाइव से सिक्स पेयर्स जो है उनमें टिनिडिया देखे जाएंगे, सिक्स पेयर्स ऑफ नेफ्रिडिया होते हैं, एक पेयर जो है रिट्रैक्टर मसल्स की होगी और दो पेयर जो है इनमें क्या देखे जाएंगे, ऑरिकल्स। मॉलस्क कैरेक्टर कौन से हैं, तो इनमें शेल और मेंटल्स की प्रेजेंस देखी जाती है अदर मॉलस्क की तरह, और इनमें एक चपटा मांसल पैर होगा जो कि काइटिन की तरह होता है। तो शरीर इनका कैसा होता है, नरम होता है और डोर्सोवेंट्रली फ्लैटन होता है या फिर पृष्ठ उदर तरह की चपटा होगा। देन नेक्स्ट है प्रोटोप्टेरस या फिर जिसे लंग फिश कहा जाता है। ये फिशेज और एम्फीबियंस के बीच की कनेक्टिंग लिंक्स होती है या मछलियों और उभयचरों के बीच की संयोजक कड़ी है। फिशेस के कैरेक्टर्स की बात करें तो इनमें अदर फिशेस की तरह ही पेयर्ड फिन्स पाए जाते हैं, डर्मल स्केल्स होंगे, गिल्स होंगे, सेगमेंटेड ट्रंक होती है, टेल मसल्स होती है और ear represented by external ear only, sorry internal ear only. Amphibians characters कौन कौन से होंगे, तो इनमें इंटरनल नॉस्ट्रिल पाया जाएगा, लंग्स होंगे और हार्ट होगा, यानी कि आंतरिक नासिका छिद्र, एक फेफड़ा और हृदय अपूर्ण रूप से आलिंद में विभाजित होगा। आर्कियोप्टेरिक्स जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट कनेक्टिंग लिंक जो है वो देखी जाती है, ये किसके बीच की कनेक्टिंग लिंक है, रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच की। रेप्टिलियन कैरेक्टर्स कौन से होंगे, तो इनमें टीथ देखी जाएगी और टेल देखी जाएगी, बिल्कुल रेप्टिलियन की तरह, यानी कि आर्कियोप्टेरिक्स में दांतों और पूंछों की उपस्थिति होगी। और एवियन कैरेक्टर कौन से होंगे, विंग्स की प्रेजेंस, बीक्स की प्रेजेंस और जॉज की प्रेजेंस, बिल्कुल एव्स की तरह, यानी कि पंख, चोंच और जबड़े की उपस्थिति भी देखी जाएगी। देन नेक्स्ट है बैलेनोग्लॉसस जो कि इनवर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स के बीच की कनेक्टिंग लिंक होते हैं, यानी कि अकशेरुकी और कशेरुकियों के बीच की संयोजक कड़ी है। इनवर्टिब्रेट के कैरेक्टर्स कौन से होंगे, include the phosphagens and the larva, यानी कि इनमें फॉस्फोजेंस और लार्वा सम्मिलित होंगे। और कॉर्डेट कैरेक्टर्स, यानी कि कॉर्डेट के मेन कैरेक्टर्स आपको पता है, तो बेसिक कैरेक्टर्स जो हम कॉर्डेट के देखते हैं वो है नोटोकॉर्ड की प्रेजेंस, नर्व कॉर्ड होना और गिल स्लिट्स होना, ये तीनों भी पाई जाएगी। देन नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा रहता है एग लिंक मैमल्स के बारे में, जो कि किसके बीच की कनेक्टिंग लिंक्स है, रेप्टाइल्स और मैमल्स के बीच की।
रेप्टिलियन कैरेक्टर्स इनके कौन से होंगे? तो ये अंश मेखला में एक बड़े कॉरेकॉइड और पित्त और कवच के साथ अंडे देने में सरीसृपों से मिलते जुलते होते हैं। और मैमेलियन कैरेक्टर्स कौन से हैं? मेमोरी ग्लैंड्स प्रेजेंस होना, हेयर्स प्रेजेंस होना, डायफ्राम होना, single aortic arch. Mammary glands जो है वो केवल मैमेलिया का इनमें विशेष लक्षण होता है या स्तन ग्रंथियों का पाया जाना। और इसका एग्जाम्पल हो जाएगा डक बिल्ड प्लेटिपस। तो ये पूरा था कनेक्टिंग लिंक के बारे में। देन हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है वो है what is fossils and their types, यानी कि जीवाश्म क्या होते हैं और उनके प्रकार क्या क्या है। तो सबसे पहले हम बात करें फॉसिल्स वर्ड जो है एक लैटिन वर्ड से लिया गया है फॉसिलम्स से, जिसका मतलब क्या होता है समथिंग डग आउट, यानी कि कुछ बाहर की ओर निकालना या खोद कर निकाली गई चीजें या वस्तुएं। तो जीवाश्म शब्द जो है लैटिन शब्द से लिया गया है फॉसिलम, जिसका अर्थ होता है खोद कर निकाली गई वस्तुएं या फिर अवशेष। इसका शाब्दिक अर्थ है धरती से खुदाई करने पर प्राप्त जो अवशेष हमें मिलते हैं उन्हें ही हम फॉसिल्स या जीवाश्म कहते हैं। So fossils remains or imprints of plants or animals preserved from prehistoric times by the operation by of natural conditions, यानी कि प्राकृतिक परिस्थितियों के संचालन द्वारा प्रागैतिहासिक काल से संरक्षित पादप और जंतुओं के जीवाश्म या छाप ही क्या कहलाते हैं, जीवाश्म। जीवाश्म कहाँ पे मिलते हैं? तो fossils are found in sedimentary rocks, coals and sometimes in amber and certain other materials, यानी कि जीवाश्म तलछटी चट्टान, डामर और कोयले में तथा कभी-कभी एम्बर और कुछ अन्य सामग्रियों में भी पाए जाते हैं। और जीवाश्मों का अध्ययन क्या कहलाता है? जीवाश्मीय विज्ञान या फिर पेलियोन्टोलॉजी कहलाता है फॉसिल्स की स्टडी करना। टाइप्स की बात करें तो फॉसिल्स जो है कई प्रकार के देखे जाते हैं। सबसे पहला टाइप है इसका बॉडी फॉसिल्स या फिर जिसे दैहिक जीवाश्म कहा जाएगा। तो so the fossils of hard parts of an organism such as shell, tooth and bone are called body fossils, यानी कि किसी जीव के कठोर भाग जो है जैसे कि कवच हो गए, दांत हो गई, हड्डी हो गई, इन सभी जीवाश्मों को क्या कहा जाता है? दैहिक जीवाश्म कहा जाता है। This provides details of shapes and functions of actual organisms, यानी कि वास्तविक जीव के आकार और कार्यों का विवरण भी प्रदान कर देते हैं। वे सभी आकृतियों और आकारों में पाए जाते हैं और इनमें सूक्ष्म समुद्री निवासी से लेकर विशाल स्थानीय डायनासोर जो है, स्तरीय डायनासोर जो है वो भी शामिल है, जिनके बॉडी फॉसिल्स देखे जाते हैं। सेकंड है सब फॉसिल्स या फिर उपजीवाश्म। ये दस हजार वर्ष से भी पूर्व चट्टानों से संरक्षित जंतुओं और पादपों के अवशेष होते हैं। इनमें जमी हुई बर्फ, पीट दलदल में फंसे बाइसन या गुफाओं में जो ममीकृत प्राचीन मानव के अवशेष है वो सभी शामिल है। ये इतने प्राचीन अवशेष होते हैं या फिर इतने प्राचीन जीवाश्म होते हैं सब फॉसिल्स। तो होलोसीन युग के दौरान अंतिम हिम युग के बाद उपजीवाश्मों का निर्माण हुआ था या फिर सब फॉसिल्स का फॉर्मेशन हुआ। देन आता है माइक्रोफॉसिल्स जो कि थर्ड रहेगा हमारा सूक्ष्म जीवाश्म। तो यह this are fossils remains of microscopic animals and plants, जिसकी जो साइज है वो 0.5 मिलीमीटर से भी कम होगी।
यानी कि ये सूक्ष्म जंतुओं और पादपों के जीवाश्म अवशेष है जिनका आकार आमतौर पर 0.5 मिलीमीटर से भी कम होगा। हालांकि इन जीवों के कंकाल का व्यास 10 सेंटीमीटर या उसके आसपास भी हो सकता है। देन फोर्थ हमारा आता है मैक्रोफॉसिल्स या फिर जिसे हम कहेंगे वृहद जीवाश्म, यानी कि इनमें क्या होगा तो ये जीवाश्म आकार में क्या होंगे, बड़े होंगे और एक सेंटीमीटर से भी बड़े देखे जाएंगे। इनमें अत्यधिक विकसित पादप और जंतुओं के जीवाश्म शामिल है, जैसे कि क्लेम, मूंगा या कशेरुकियों के कंकाल जो है वो मैक्रोफॉसिल्स में आते हैं। देन है अनयूजुअल फॉसिल्स या फिर हम जिसे क्या कहेंगे, तो ये जीवाश्म जो है घटनाओं और स्थितियों के संयोजन से बनते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप सभी या अधिकांश जीव जो है वो चट्टान में क्या हो जाते हैं, संरक्षित हो जाते हैं। यानी कि ऐसी घटनाएं हो रही है या फिर स्थितियां आ रही है जिसकी वजह से क्या हो रहा है, तो यह जीव जो है वो क्या हो गए हैं, चट्टान में संरक्षित हो गए हैं। उन जीवाश्मों को हम क्या कहेंगे, अनयूजुअल फॉसिल्स कहेंगे। ट्रेस फॉसिल्स क्या है, तो ये अतीत में रहने वाले जीवों द्वारा गोड़े गए, छोड़े गए जो निशान है और कीचड़ में छोड़े गए पैरों के निशान के जीवाश्म होते हैं। तो ट्रेस फॉसिल्स क्या होते हैं, यानी कि जो जीव है उनके जो छोड़े गए पीछे निशान जो रहते हैं उन्हें ही हम क्या कहते हैं, ट्रेस फॉसिल्स कहते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए डायनासोर के पैरों के निशान हो गए, कृमि के निशान हो गए और क्लेम जो बिल सभी ट्रेस ट्रेस जीवाश्म होते हैं। तो इसका अर्थ यह रहता है कि इन जीवाश्मों का निर्माण कैसे होगा, जीवों की दिन प्रतिदिन की क्रिया प्रतिक्रिया के द्वारा, यानी कि जैसे कि चलना हो गया उनका, रेंगना हो गया, तो इसी के द्वारा इनके पीछे क्या रहेंगे, कुछ निशान जो है वो छोड़े जाएंगे, उसे ही हम ट्रेस फॉसिल्स कह रहे हैं। तो जैसे कि चलना, रेंगना, बिल खोदना और भोजन करना आदि। देन नेक्स्ट है कैप्रोलाइट्स। कैप्रोलाइट्स काफी इंपॉर्टेंट फॉसिल्स है। तो हम बात करें ये भी क्या है, ट्रेस जीवाश्म होते हैं। ये जंतुओं के गोबर या मल के जीवाश्म होते हैं कैप्रोलाइट्स। इनका आकार समुद्री घोंघे के छोटे मल कणों से लेकर मगरमच्छों और डायनासोर या स्तनधारियों के बड़े क्रोप्रोलाइट्स तक भी भिन्न हो सकता है। जीवाश्म मलमूत्र का अध्ययन जीवाश्म रूप की भोजन आदतों से संबंधित बहुमूल्य जानकारी को प्रदान करता है। तो ये हो गया कैप्रोलाइट्स, जिसमें कि हम जीवों के मलमूत्रों का जीवाश्म देखते हैं। देन नेक्स्ट है बायोक्लास्ट। बायोक्लास्ट ये तलछट में गिरे जीवाश्म या जीवाश्म के टुकड़े होते हैं। ये शब्द आमतौर पर सूक्ष्मदर्शी के तहत जीवाश्मों के पतले खंडों पर लागू होते हैं। बरोज और बोरिंग की बात करें तो कुछ जंतु आश्रय के लिए या भोजन की तलाश में बिल और जमीन लकड़ियों या चट्टानों के बने बिलों में रहते हैं। बाद में बिलों को तलछट में भरकर संरक्षित किया जाता है और इन्हें भी जीवाश्म ही माना जाता है। तो ये पूरा था हमारा फॉसिल्स के बारे में, जिसमें कि हमने जीवाश्म के बारे में पढ़ा और जीवाश्म के प्रकार कौन से कौन से हैं उसके बारे में डिस्कस किया। तो हमने आज के लेक्चर में डिस्कस किया है PART B के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हमने English और हिंदी दोनों ही मीडियम में पढ़े हैं। तो अगर आपको यह PDF जो है वो देखनी हो या फिर उसमें से पढ़ना हो तो आप 12th PLUS App को इंस्टॉल करके उस पर पढ़ सकते हैं और जिसके पास ऐप इंस्टॉल है वो इस PDF को देख सकते हैं, जिसमें कि आप आराम से देख पाएंगे। English और हिंदी दोनों ही मीडियम में आपको मिल जाएगी। तो PART B के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है वो हमारे कंप्लीट होते हैं। Thank you.